नमस्कार, मैं Alok Tiwari आपका स्वागत करता हूं और मेरे इस चैनल पर सीखने की कड़ी में इस समय सभी बारह राशियों की जानकारी आपके सामने प्रस्तुत की जा रही है। और इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए आज हम नौ नंबर की राशि अर्थात धनु राशि के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे। सर्वप्रथम धनु राशि की सामान्य जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। धनु राशि की सामान्य जानकारी के अंतर्गत सबसे पहले नक्षत्र एवं प्रथम नामाक्षर के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। धनु राशि मूल, पूर्वाषाढ़ा और उत्तराषाढ़ा इन तीन नक्षत्रों के सम्मिश्रण से बनी हुई राशि है। मूल नक्षत्र के पूरे चार चरण, पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र के पूरे चार चरण और उत्तराषाढ़ा का एक चरण मिलाकर के इस तरह से पूरे नौ चरण हुए और इन्हीं तीन नक्षत्रों के नौ चरणों से मिलाकर के धनु राशि का निर्माण हुआ है। और इन्हीं नक्षत्रों के चरणानुसार ही धनु राशि के जातकों के प्रथम नामाक्षर भी निर्धारित होते हैं। धनु राशि के जातकों के प्रथम नामाक्षर ये, यो, भा, भी, भू, ध, फ, ढ और भे होता है। इन्हीं अक्षरों से धनु राशि के जातकों के नाम प्रारंभ होते हैं। धनु राशि के राशि स्वामी हैं बृहस्पति ग्रह या बृहस्पति देव या गुरुदेव। ग्रह देवता विष्णु जी। तत्व अग्नि अर्थात धनु राशि अग्नि तत्व प्रधान राशि है। भाग्यांक तीन, बारह, इक्कीस और तीस। राशि चिन्ह। अब राशि चिन्ह में आपको यहाँ पर गौर करना होगा कि मुंह इंसान धड़ घोड़ा, अर्थात इसका जो राशि चिन्ह बना है उसका धड़ गले से निचला हिस्सा घोड़े के जैसा दिखाई देगा और गले के ऊपर जो मुंह का हिस्सा है वह इंसान के रूप में दिखाई देगा। यही धनु राशि के जातकों का राशि चिन्ह है। शुभ दिन बृहस्पतिवार। शुभ रंग जामुनी, लाल व गुलाबी। मित्र राशि मेष और सिंह राशि। शत्रु राशि कुंभ। विवाह व भागीदारी अर्थात लाइफ पार्टनर हो या बिजनेस पार्टनर हो, मिथुन राशि। शुभ रत्न पुखराज, पीला पुखराज। संज्ञक द्विस्वभाव। अब यहाँ पर देखिए द्विस्वभाव अर्थात न तो ये चर हैं न तो अचर हैं, अर्थात ये द्विस्वभाव है, कभी चर का भी काम करने लगते हैं कभी अचर का भी काम करने लगते हैं, इनका स्वभाव परिवर्तनशील होता है। राशि दिशा पूर्व अर्थात धनु राशि पूर्व दिशा की राशि है। वास स्थान अस्तबल एवं खेल स्टेडियम। चूंकि यहाँ पर मैं बताया कि धड़ घोड़ा अर्थात इसका धड़ जो धनु राशि के जातकों का निशान है उसका धड़ घोड़े के जैसा होता है, इसलिए अस्तबल में भी इनका वास स्थान होता है और खेल स्टेडियम में घोड़ों को आप देखे होंगे रेस के मैदान में, खेल के मैदान में पाए जाते हैं, इसलिए इनका खेल स्टेडियम में भी वास पाया जाता है।
धनु राशि की सामान्य जानकारी के पश्चात अब हम 11 बिंदुओं पर आधारित कुछ विशिष्ट जानकारी प्राप्त करने जा रहे हैं और पहली जानकारी है जीवन शैली। और अन्य राशियों की तरह जीवन शैली को भी हम तीन भागों में विभाजित करके अध्ययन करेंगे। जीवन शैली के पहले भाग में हम शारीरिक गठन अर्थात धनु राशि के जातकों का शारीरिक बनावट, रंग, रूप, कद, काठी के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे। धनु राशि के जातक लंबे कद वाले होते हैं, कभी ये ठिनगे नहीं होते हैं, सदैव लंबे लंबे दिखाई देते हैं। ऊंचा मस्तक होता है, इनका जो मस्तक होता है, ललाट होता है, माथा होता है, ऊंचा होता है, बहुत ही प्यारा होता है। कान बड़े होते हैं, इनके कानों की जो लंबाई होती है बड़ी होती है एवं शरीर मजबूत होता है, हिष्ट पुष्ट पहलवान की तरह दिखाई देने वाले होते हैं। धनु राशि के जातक मधुर मुस्कान एवं चमकीली आंखों वाले होते हैं। इनकी मुस्कान बहुत मधुर मधुर होती है, बहुत ही अच्छी दिखाई देती है। जब भी ये मुस्कुराते हैं इनके चेहरे की जो छवि है बहुत ही प्यारी हो जाती है और आंखें बहुत सुंदर एवं चमकीली होती है। धनु राशि के जातकों के आवाज़ कर्णप्रिय होते हैं, लोगों को भा जाते हैं, बहुत ही प्यारी आवाज़ होती है। व्यक्तित्व आकर्षक होता है, इनका शरीर बहुत ही सुंदर सुडौल होता है, इसलिए इनका आकर्षक व्यक्तित्व होता है। भीड़ में भी इनकी अलग पहचान होती है। यदि भीड़ में भी कहीं खड़े हैं तो ये अपने आकर्षक व्यक्तित्व के कारण अलग ही दिखाई देते हैं। लेकिन यहाँ पर देखने की बात है कि धनु राशि के जातकों के यदि लग्न भाव में क्रूर ग्रह बैठे हों, क्रूर ग्रह कौन कौन से होते हैं? सूर्य, मंगल, शनि, राहु और केतु, ये पांचों क्रूर ग्रह होते हैं। यदि क्रूर ग्रह हुए तो सिर में या तो बाल कम होंगे या तो जातक पूरी तरह से गंजा होगा, पूरे बाल ही उड़ गए होंगे यदि लग्न भाव में कोई क्रूर ग्रह बैठा हो तो। जीवन शैली के दूसरे भाग में हम स्वभाव एवं आदतों के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। धनु राशि के जातक सौम्य होते हैं, सीधे साधे होते हैं, शांत प्रवृत्ति के होते हैं, कभी इनको उग्र स्वभाव के रूप में आप नहीं देख पाएंगे। सरल स्वभाव के होते हैं, उत्साही होते हैं, उत्साह की कोई कमी नहीं होती है। मजाकिया होते हैं, खुद भी हंसते रहते हैं, लोगों को भी हंसाते रहते हैं, इसलिए मजाकिया प्रवृत्ति के भी माने जाते हैं। धार्मिक प्रवृत्ति के होते हैं, चूंकि यह बृहस्पति ग्रह के स्वामित्व वाली राशि है और बृहस्पति धार्मिक प्रवृत्ति के कारक हैं, धर्म कर्म के कारक ग्रह हैं। यही कारण है कि धनु राशि के जातक धार्मिक प्रवृत्ति के होते हैं, परोपकारी होते हैं, दूसरों का भला सोचते रहते हैं, दूसरों का उपकार करते रहते हैं और यही कारण है कि ये उदार होते हैं, उदार हैं तभी परोपकार कर पाएंगे। संवेदनशील होते हैं, करुणा और दया की भावना इनमें कूट कूट कर भरी रहती है, इनमें ये परिपूर्ण होते हैं। धनु राशि के जातक दूसरों के मनोभावों को समझ लेने में, जान लेने में विशेष कुशलता रखते हैं। ये सामने वाले के मन में क्या चल रहा है, क्या चाहता है, वह धनु राशि के जातक बहुत ही आसानी से समझ जाते हैं। इनमें विशेष क्षमता होती है इनकी।
बौद्धिक एवं मानसिक प्रबलता के साथ साथ अश्व जैसी तीव्रता, उत्साह एवं उत्तेजना के साथ कार्य करने की क्षमता होती है। अब यहाँ पर देखिए, बौद्धिक एवं मानसिक प्रबलता अर्थात पूरी तरह से सोच विचार करके अपनी सूझबूझ और समझदारी से किसी काम को करते हैं और काम भी कैसा करते हैं, अश्व जैसी तीव्रता। अश्व को आप जानते हैं, अश्व अर्थात घोड़ा, घोड़े में रेस होता है, तीव्रता होती है, उसकी चाल बहुत तेज होती है और उसी चाल से, उसी तेजी से और उत्साह उत्तेजना के साथ कोई भी कार्य करने की इनकी क्षमता होती है। किसी भी काम में लेट लतीफ़ी करना इनको पसंद नहीं आता है, लेकिन पूरी तरह से सोच विचार करके सूझबूझ से ही काम करते हैं। द्विस्वभावी होने के कारण कोई निर्णय जल्दी से नहीं ले पाते, शीघ्र निर्णय लेने की क्षमता इनमें कमज़ोर होती है, क्योंकि द्विस्वभाव के होते हैं, ये कभी कुछ सोचेंगे, कभी कुछ सोचेंगे, कभी आगे जाने की सोचेंगे, कभी पीछे जाने की सोचेंगे, इसी असमंजस में फंसे रहते हैं और शीघ्र कोई निर्णय नहीं ले पाते हैं। धनु राशि के जातकों को क्रोध नहीं आता है। यहाँ पर मैं बताया कि शांत होते हैं, इनको क्रोध नहीं आता है, लेकिन यदि कभी इनको क्रोध आ जाए तो फिर मुश्किल हो जाता है, इनको मना पाना बहुत कठिन हो जाता है। घुमक्कड़ प्रवृत्ति के होते हैं, सदैव नए नए जगह पर जाना, घूमना फिरना इनको पसंद आता है। सर्वधर्म के प्रति आस्था रखते हैं, चाहे ये किसी भी जाति के हों, धर्म के हों, अपने धर्म और जाति को तो मानते ही हैं, लेकिन किसी और धर्म की कभी अवहेलना नहीं करते हैं, क्योंकि ये धर्म के कारक हैं, धार्मिक प्रवृत्ति के लोग होते हैं, दूसरे के धर्म को भी मानते हैं, आस्था रखते हैं, भले वहाँ ना जाएं लेकिन कभी उनका अपमान नहीं करते हैं, उनके प्रति भी आस्था रखते हैं। जिद्दी होते हैं, अन्याय नहीं सहते हैं। यदि इनके सामने कुछ गलत हो रहा है, कोई अन्याय कर रहा है तो इनसे बर्दाश्त नहीं होता है। किसी की गलती सामने आ जाए तो उसे सज़ा अवश्य देते हैं। यदि कोई व्यक्ति इनके सामने गलती कर जाए तो उसको कभी माफ़ नहीं करते हैं जब तक उसको सज़ा ना दे दें। उसको सज़ा देने के पश्चात ही शांति से बैठते हैं। व्यंग बाण छोड़ने की कला होती है, जिसको आप आम भाषा में कहते हैं ना, ताने दे रहा है, टोन कस रहा है, वही बात व्यंग छोड़ने की, व्यंग बाण छोड़ने की कला होती है। किसी को अपनी बातों से ही मार डालने की कला होती है। जीवन शैली के तीसरे भाग में हम खान पान के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। धनु राशि के जातकों को समय के साथ, उम्र के साथ लीवर की समस्या होने की संभावना होती है, इसलिए इनको विशेष परहेज वाले भोजन लेना चाहिए। इनको ऐसे ही भोजन लेना चाहिए जो लीवर को हानि न पहुंचा पाए, लीवर के लिए लाभदायक हो, इस तरह के भोजन इनको लेना चाहिए। धनु राशि के जातकों को सेब, खजूर एवं टमाटर अधिक मात्रा में सेवन करना चाहिए। ताज़े फल एवं ताज़े सब्जियों का सदैव उपयोग करना चाहिए और पानी अधिक से अधिक पीते रहना चाहिए। लेकिन धूम्रपान एवं मदिरापान बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, इससे सदैव दूरी बना करके रखना चाहिए, क्योंकि लीवर के समस्या होने की संभावना इनके अंदर होती है। यदि धूम्रपान और मदिरापान करेंगे तो इस समस्या को अर्थात लीवर की समस्या को यह दोनों बढ़ा सकते हैं। इसलिए धनु राशि के जातकों को मैं यही सुझाव दूंगा और उनसे विनती भी करना चाहूँगा, क्योंकि यदि आप धूम्रपान मदिरापान करते हैं तो आपके लिए समस्या उत्पन्न हो सकता है।
मित्र एवं परिवार, अर्थात धनु राशि के जातकों का इनके मित्र एवं परिवार के प्रति कैसा व्यवहार होगा, कैसा बर्ताव होगा। धनु राशि के जातक मज़ेदार स्वभाव होने के कारण सदैव मित्रों से घिरे रहते हैं। इनका स्वभाव बहुत ही अच्छा होता है, मज़ेदार स्वभाव के होते हैं। यही कारण है कि ये सदैव मित्रों से घिरे रहते हैं। चूँकि स्वभाव अच्छा है तो मित्र भी ज़्यादा होंगे, क्योंकि किसी बुरे स्वभाव वाले व्यक्ति के साथ कोई मित्र रहना पसंद नहीं करता है। और ये अच्छे स्वभाव वाले होते हैं, मज़ेदार स्वभाव वाले होते हैं। यही कारण है कि इनके मित्र ज़्यादा होते हैं और ये सदैव मित्रों से घिरे रहते हैं। परिवार एवं मित्रों के बीच खूब हंसी मजाक करते हैं। यह मजाकिया स्वभाव के होते भी हैं, इसलिए परिवार और मित्रों के बीच खूब हंसी मजाक करते हैं, खुद भी हंसते हैं, सामने वाले को भी हंसाते रहते हैं, सामने वाले को भी खुश रखने का प्रयास करते हैं। मित्रों एवं घर परिवार जन के साथ घूमना फिरना पसंद करते हैं, इसलिए परिवार जन एवं मित्र भी इनसे प्रसन्न रहते हैं। चूँकि मैं यहाँ पे अभी थोड़ी देर पहले बताया कि घुमक्कड़ प्रवृत्ति के होते हैं, घूमना फिरना पसंद करते हैं, यही कारण है कि मित्रों एवं परिवारजनों के साथ घूमना फिरना पसंद करते हैं। हाँ, एक बात यह है कि अकेले घूमना जाना पसंद नहीं करते हैं, मित्रों को परिवारजनों को किसी न किसी को साथ में लेकर के ही जाते हैं। यही कारण है कि परिवारजन एवं मित्र भी इनसे प्रसन्न रहते हैं कि सदैव ये लोग हमको घुमाते फिराते रहते हैं। धनु राशि के जातक उदार प्रकृति के होते हैं। अभी थोड़ी देर पहले भी मैं बताया था कि ये उदार होते हैं और उदार प्रकृति के होने के कारण ही सबकी मदद भी करते रहते हैं। जहां तक संभव हो पाता है हर व्यक्ति का मदद करने के लिए तैयार रहते हैं। प्रेम व संभोग। धनु राशि के जातक चूंकि मजाकिया होते हैं और मजाकिया होने के कारण अपने जीवन साथी से खूब मस्ती करते हैं, खूब हंसी मजाक करते हैं, खूब हंसी ठिठोली करते रहते हैं। शर्म एवं झिझक इनके अंदर नहीं होता है और खुले विचारों वाले होते हैं। कभी ये शर्माते नहीं हैं, झिझकते नहीं हैं, सदैव खुले विचार वाले होते हैं, इसीलिए तो हंसी मजाक कर पाते हैं। यदि शर्मीले होते तो हंसी मजाक नहीं कर पाते, मजाकिया नहीं हो पाते। प्यार एवं संभोग के मामले में सदैव कुछ नया करने की सोचते हैं और बहुत मज़े करते हैं। सदैव ये प्यार में संभोग में कुछ कुछ नया तरकीब सोचते रहते हैं और नया करने की सोचते रहते हैं और इस तरह से खूब मज़े लेते हैं। लेकिन एक बात और है कि एक समय के बाद, एक निश्चित समय के बाद जीवन साथी के प्रति पूर्णतः समर्पित और वफादार हो जाते हैं। जी, समय के साथ पूर्णतः समर्पित और वफादार हो जाते हैं यहाँ पर ज़रूर है, लेकिन इनको ये नहीं कहना चाहिए कि ये बेईमान होते हैं, समय के साथ वफादार होते हैं, ईमानदार होते हैं, लेकिन एक समय के साथ पूरी तरह से समर्पित हो जाते हैं। इधर उधर की बातें न सोच करके सिर्फ जीवन साथी के साथ ही समर्पित हो जाते हैं। साथ ही धनु राशि के जातक बौद्धिक, सांसारिक एवं संवेदनशील तथा अर्थपूर्ण जीवन साथी की तलाश करते हैं। कभी नीरस जीवन साथी की तलाश इनको नहीं होती है और यदि इनको नीरस जीवन साथी मिल जाए तो इनको पसंद नहीं आता है। भविष्य और धन, अर्थात धनु राशि के जातकों का भविष्य कैसा होगा, इनके पास धन संपत्ति कैसी होगी, इनका करियर कैसा होगा।
चूंकि अग्नि तत्व प्रधान राशि होती है, धनु राशि अग्नि तत्व प्रधान राशि होती है और यही कारण है कि ये सदैव ज्वलंत मुद्दे में काम करते हैं, ज्वलंत रूप में रहते हैं और इसी कारण से कठिन से कठिन समस्याओं को भी, इनके सामने कोई भी समस्या आ जाए उससे घबराते नहीं हैं और अपने सब्र, साहस और परिश्रम के द्वारा उन समस्याओं को सुलझा ले जाते हैं, जिससे कि इनको कम से कम नुकसान होता है। चाहे कितनी भी कठिन समस्या आ जाए, कितनी भी कठिन परेशानी आ जाए, लेकिन उससे कभी पीछे नहीं भागते हैं। निजी पुरुषार्थ के द्वारा जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में उन्नति, धन संपदा, भूमि जायदाद एवं सवारी अर्थात वाहन आदि सुखों को प्राप्त करने में सफल होते हैं। निजी पुरुषार्थ अर्थात स्वयं का मेहनत, स्वयं का परिश्रम, ये खुद इतना परिश्रम करते हैं, इतना मेहनत करते हैं कि अपने ही द्वारा जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में उन्नति करते जाते हैं। कभी किसी को सहायता के रूप में नहीं बुलाते हैं, कभी किसी की सहायता लेना पसंद नहीं करते हैं, स्वयं के पुरुषार्थ के द्वारा उन्नति करते हैं। जहां भी ये हाथ लगाए वहां उन्नति कर जाते हैं, धन संपदा जुटा लेते हैं, धन संपत्ति जुटा लेते हैं, भूमि जायदाद भी जुटा लेते हैं और सवारी अर्थात वाहन, अच्छे अच्छे वाहन के मालिक हो जाते हैं। इन सारी सुखों का भोग करने में ये सफल होते हैं क्योंकि ये खुद पुरुषार्थ वाले होते हैं, मेहनती होते हैं। पर्यटन संबंधी व्यवसाय में अधिक मुनाफा हो सकता है क्योंकि ये घुमक्कड़ भी होते हैं और पर्यटन के बारे में अधिक से अधिक जानकारी रखते हैं और यही कारण है कि इस व्यवसाय में इनको अधिक मुनाफा हो सकता है। और पर्यटन से संबंधित क्या हो सकता है, किसी का टूर प्लान करना, किसी के लिए गाड़ी बुक कराना, किसी के लिए आ, सारे टूर का पैकेज तैयार करके उनको आ, टूर के लिए भेजना, ये सारी बातें पर्यटन संबंधी व्यवसाय में आता है। यहाँ पर आप देखिए, यदि मंगल और गुरु अर्थात मंगल और बृहस्पति दोनों शुभ हों, धनु राशि के जातक जो होते हैं उनकी कुंडली में यदि मंगल की और गुरु की स्थिति अच्छी है तो उच्च व्यावसायिक विद्या की योग होते हैं। व्यावसायिक विद्या बहुत से होते हैं, जैसे चिकित्सक, इंजीनियरिंग, ये सारे व्यावसायिक विद्या के रूप में होते हैं। तो यदि मंगल और गुरु शुभ हुए तो धनु राशि के जातक व्यावसायिक विद्या की ओर अग्रसर होते हैं, अच्छा योग बनता है। शिक्षक, धर्म प्रचारक, राजनीति, वैद्य या डॉक्टर, वकील एवं पुस्तक व्यवसाय आदि के क्षेत्र में धनु राशि के जातकों को विशेष सफलता हासिल होती है। गुण, धनु राशि के जातक उदार होते हैं, आदर्शवादी होते हैं एवं मजाकिया होते हैं, यह इनके गुण होते हैं। गुण के बाद अब हम धनु राशि के जातकों के अवगुण देख लें। वैसे तो धनु राशि के जातकों में कोई अवगुण नहीं होता है, लेकिन ये जो अवगुण आपके सामने मैं गिनाने जा रहा हूँ ये अपवाद स्वरूप है। किसी किसी जातक में ही पाया जाता है, यह प्रत्येक जातक में यह व्यवहार नहीं देखने को मिलेगा। यह कुछ अपवाद स्वरूप ऐसे लोग हैं जिनमें यह अवगुण पाया जाता है। और क्या है, करने की बजाय सिर्फ कहना, अर्थात मैं ये कर लूँगा, वो कर लूँगा, ऐसा कर लूँगा, वैसा कर लूँगा, सब कुछ कर लूँगा, लेकिन करते कुछ नहीं है।
अधिकांश मौकों पर अधीर रहते हैं, बेचैन रहते हैं, अधिकतर इनको आप बेचैन पाएंगे। सामने वालों को सुनाने की प्रवृत्ति होती है, सदैव सामने वाले को खरी खोटी सुनाते रहते हैं। व्यवहार कुशलता में कमी होती है। अब यहाँ पर आप इस बात को भूल जाइएगा, क्योंकि ये जो अवगुण मैं यहाँ पर दिखाया या बताया, यह अवगुण सभी में नहीं पाए जाते। ये मैं बताया शुरू में कि अपवाद स्वरूप है। वैसे धनु राशि के जातक सदैव गुणी होते हैं, अवगुण इनमें कम पाया जाता है और जिनमें अवगुण पाया जाता है वो यही अवगुण होता है। इसके अलावा कोई विशेष अवगुण इनके अंदर नहीं होता है। सौंदर्य, धनु राशि के जातकों की सुंदरता क्या है, सौंदर्य क्या है, फैशन क्या है। धनु राशि के जातक स्पोर्ट्स लुक में रहना पसंद करते हैं, स्पोर्ट्स लुक इनको पसंद आता है और इसमें ये जचते भी हैं, उभरते भी हैं। कपड़ों के ऊपर ये विशेष ध्यान रखते हैं, सदैव नए धुले और प्रेस किए हुए कपड़ों को पसंद करते हैं, कपड़े बदलना पसंद करते हैं, सदैव नए नए कपड़े इन अपने ऊपर डालना पसंद करते हैं। पसंद, धनु राशि के जातक स्वतंत्रता पसंद करते हैं, इनको कभी किसी की परतंत्रता या किसी की अधीनता पसंद नहीं है। यात्रा भी इनको पसंद है, चूंकि ये घुमक्कड़ प्रवृत्ति के होते हैं और घुमक्कड़ है तो यात्रा इनको पसंद आएगा ही आएगा। साथ ही दार्शनिक सोच पसंद कर, करते हैं। किसी के अंदर यदि दार्शनिक सोच इनको दिखाई दे दे तो उस व्यक्ति को बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। साथ ही इनको खुला माहौल पसंद है, कभी कहीं बंद एरिया में या बंद माहौल में रहना इनको पसंद नहीं आता है। नापसंद, धनु राशि के जातक चिपकू लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं, जो बार बार चिपक जाएं, बिना मतलब का भाषण देते रहें, बिना मतलब का चिपक के रहें, ऐसे लोगों को ये पसंद नहीं करते हैं। किसी काम के लिए विवश किया जाना इनको पसंद नहीं है। ये जो करते हैं अपनी स्वेच्छा से करते हैं, अपनी मेहनत से करते हैं। यदि इनको किसी काम के लिए प्रेशर दिया जाए, कोई काम इनको व्यवस्थापूर्वक करने को कहा जाए तो उनको बिल्कुल पसंद नहीं आता है या फिर उस काम को करते ही नहीं है। अनावश्यक सिद्धांत एवं भाषण इनको पसंद नहीं है। कोई इनके सामने बैठ करके ज़बरदस्ती का भाषण दे, ज़बरदस्ती का अपना उपदेश दे, ज़बरदस्ती का कोई सिद्धांत दे जो कि अनावश्यक है, वह इनको बिल्कुल पसंद नहीं आता है। सदैव सार गर्भित बातें सुनना इनको पसंद आता है। संबंधित रोग, धनु राशि के जातक बचपन में तो पूरी तरह से स्वस्थ होते हैं, लेकिन जैसे जैसे इनका उम्र बढ़ता है लीवर की समस्या आने की संभावना होती है, रक्तचाप अर्थात ब्लड प्रेशर की संभावना इनकी हो जाती है और साथ ही साइटिका की भी संभावना होती है। इसलिए सदैव इनको अपने आप को संभाल कर और परहेज में रखना चाहिए। भाग्योदय वर्ष धनु राशि के जातकों के लिए 23, 27, 32 एवं 36वां वर्ष भाग्योदय का वर्ष होता है, भाग्योदय का वर्ष माना जाता है। इन्हीं वर्षों में धनु राशि के जातकों के भाग्योदय होने की प्रबल संभावना होती है।
आपने धनु राशि से संबंधित संपूर्ण जानकारी प्राप्त की और इस श्रृंखला में सभी बारह राशियों की जानकारी आपके सामने उपलब्ध कराई जाएगी। साथ ही मेरे इस चैनल में सभी ज्योतिषी ज्ञान की बातें बताई जा रही हैं। आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि सभी बातें आपको समझ में आती जाएं और आप ज्योतिष सीखते जाएं। आप निश्चित मानिए कि इस चैनल में यदि आप जुड़े रहते हैं तो आप पूरी तरह से एक सफल ज्योतिष बन सकते हैं। सारी जानकारियाँ आपके सामने एक एक करके उपलब्ध कराती जाएंगी। तो ऐसी जानकारी प्राप्त करने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, साथ ही घंटी के बटन को भी ऑन कर लीजिए जिससे कि जब जब मेरी वीडियो अपलोड हो आपको सबसे पहले सूचना मिलती रहे। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो पर। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।